Good morning friends, हमारी आज की बाचीर का टॉपिक है Follicular Study फिमेर इन फर्टिलिटी के इन्वेस्टिकेशन्स प्लान करते समय यह एक बेसिक जाज है लेडीज में Fertility Cycle यूनीक होता है पूरे मंथली साइकल के बीच में सिर्फ एक बार ओवा का ओविलेशन होता है इसी समय पर Fertilization होने से Pregnancy की शुरुआत होती है Follicular Study एक सोनोग्राफी के द्वार की जाने वाली Serial Investigation है हर दो से तीन दिन में यह जाज की जाती है कि अब अंडा कितना बड़ा हो गया जब अंडे का साइज 18 से 22 mm के बीच हो जाता है तब यह ओविलेशन और Fertilization के लिए तयार है Infertility Treat करने वाले Gynecologist के लिए इस Time Period को जाना ज़रूरी है ताकि Further Treatment Offer किया जा सकी